सच्छी अकाल प्यारे बच्चेओ, जमात पंजवीन दे सारे ही बच्चेयां दा ग्रित विशे दी आज दी इस क्लास विच बहुत-बहुत स्वागत है प्यारे बच्चेओ, असी मिशन सत परतीशत दे नाल सबंदत अभ्याशीट नमबर दो दे स्वाल हल करांगे बेटा इह सारे ही स्वाल बहुत विकल्पिक प्रशन हन, हर प्रशन दे चार-चार विकल्प दिते हुए हन, असी सही विकल्प दे सही दा निशान लगावांगे, सुआव शिरू कर दे हां बेटा प्रशन एक है, गिलासां उपर दिखाए बंटेयां दी मदद नाल संख्या विच सैंकडे स्थान दे अंकदा अंकित मुल दसो बेटा इकाई वले स्थान ते गलास उपर तेन बंटे हन दहाई वले स्थान दे गलास उपर दो बंटे हन सैंकडे वले स्थान दे गलास उपर पांच बंटे हन अते इसे तरह हजार वले स्थान दे गलास उपर चार बंटे हन जेड़ी संख्या सानु प्रापत होई है ओ है 4530 बेटा संख्या विच सैंक्डे सान दे अंक दा अंकित मुल पांज है इस प्रशन दा सही उत्तर है ससाविकलब जो के है पांज ससाविकलब ते असी सही दा निशान लगावांगे प्रशन दो है हेठा दितियां वस्तुआं अते उन्ना दे मुला नू देख दे हुए दसो के वद दे क्रम विच रख दे समय तीजे नमबर ते केड़ी वस्तुआ वेगी बेटे इते सारियां वस्तुआवांदे मुल दिते हुए हन प्यारे बच्चो इन्ना मुलानू वेखदे हुए असी इन्ना वस्तुआनू वद्दे करम विचरक के वेखदे हां सब तो कट कीमत बलब दी है जो के है एक सो पंजार रुपे इस तो बाद कीमत है कडी दी जो के है साथ सो पंजार रुपे कडी तो वद्द कीमत है पक्खे दी जो के है एक हजार दो सो रुपे सो इते असी लिखांगे पक्खा बेटा सब तो वद्द कीमत है ग्रीन बोर्ड दी सो वद दे करम विच सब तो वद कीमत वाला है ग्रीन बोर्ड ग्रीन बोर्ड दी कीमत है 1632 रपे सो अखीर विच आवेगा ग्रीन बोर्ड प्यारे बच्चेओं होन असी वेख दे हाँ कि इना वस्तुआं विच यों तीसरे स्थान ते केड़ी वस्तु है हां जी वेटा तीसरे स्थान ते है पक्खा सो इस दा पाव है प्रशन दो दा विकलब उड़ा सही है सो उड़ा विकलब दे असी सही दा निशान लगा मांगे प्यारे बच्चेओं अग्ये वाद दे हुए होन असी इस अभ्यास शीट दा प्रशन नमबर तेन हल करांगे बेटा प्रशन नमबर तेन है सात हजार जमाशे सैंकडे जमा तेन एकाईयां बेटा असी इस तरह सारनी बना लई है होन असी विखांगे कि एथे किनिया इकाईयां दितिया हुए हन हांजी बेटा तिन इकाईयां असी सारनी वेच इकाई वले स्थान ते तिन पर लिया है इथे कोई वी दहाई नहीं है इसलिए असी दहाई वले स्थान ते जीरो पर रिया है इथे शे सैंकडे हन इसलिए सै प्रश्य नमबर चार हल करांगे जेकर एक पैन दा मुलवीर पे होवे तां अजहे सारे पैन खरीदन लई किन्नी राशी देनी पवेगी पैला असी इना पैना दी गिंती कार लेने हां पैना पैना दी गिंती करंते गिंती आई है नौ पैन दा मुल है वी रुपे होन असी नौ पैना दा मुल पता करना है जो के है नौ गुणा वी रुपे वेटा इना नौ गुणा करंते उत्तर मेल दा है एक सो असी रुपे सो इस दा पाव है इस प्रशन दा सही उत्तर है इडी विकलब इस दे असी सही दा निशान लगावांगे बेटा प्रशन नमबर पांच है सेब बांदी गिन्ती अनुसार केडा कथन ठीक है इस दे चार वे कलब दे तेहन, सही वे कलब दे असी सही दा निशान लगावांगे बेटा जदो असी इनना से बांदे दो दो दे बराबर दे समूबना के वेखे तां साड़े कोल एक सेब बाच गया इस दा पाव से बांदी गिंती अनुसार एह संख्या टांक है बेटा क्योंकि एह संखे टांक है इसदापाव एह संखे दो नल नहीं बनड़ी जा सके इसे तरह तेन तेन दे समूबना के विखंते एसेब तिनना तिनना दे बराबर दे समूह विच नहीं बनड़ी जा सकदे बेटा इह सेब चार चार दे ब्राबर दे समुहां विच भी नहीं वंडे जा सके सो इह संख्या तेन अते चार नल वी पाग नहीं हुंदी बेटा इनना सेबानू पांज पांज दे ब्राबर दे समुहां विच नहीं वंडे आ जा सके ना ही इनना नूशेशे अते ना ही इनना सेबानू साथ साथ दे ब्राबर दे समुहां विच वंडिया जा सकेा वेटा साथ दे समुह बनाउन ते वी साडे कुल चार सेब बाच गे वेटा आठ आठ दे समुह बनाउन ते वी साडे कुल तिन सेब बाच गे बेटा इह सेब ना ते नो नो दे बराबर दे स्मूब ना सके ना ही दस दस दे बराबर दे स्मूब ना सके इस दा पाव इह संख्या पांज शे साथ आठ नो दास किसे वी अंकनल पाग नहीं हुंदी इसलिए यह संख्या अपाज है बेटा इस दा विकलब इडी सही है सो इस दे असी सही दा निशान लगावागे बच्चेव का अर्दे काम लई तुसी करवाएगे प्रशना दी दोहराई करनी है